आइए अब शुरू करते हैं सिलसिला राशिफल का। सबसे पहले बात रोज की तरह आज भी मेष राशि की। मेष राशि वालों, आज का दिन आपके लिए शानदार रहने वाला है। आज दिन भर आपकी भरपूर एनर्जी बनी रहेगी और विपरीत परिस्थितियों में भी आप समस्या का हल निकालने में सक्षम रहेंगे। आज आय के साधनों में बढ़ोतरी होगी। आपको किसी नज़दीकी संबंधी के यहाँ धार्मिक आयोजन में जाने का निमंत्रण भी मिलेगा। अगर ज़मीन जायदाद संबंधी कोई मामला चल रहा है तो आपसी सहमति से सुलझ सकता है। आज घर के कार्यों को सुव्यवस्थित करने में व्यस्तता बनी रहेगी। आपकी भौतिक सुख सुविधाओं में बढ़ोतरी होगी। आज आप कुछ नया करने की कोशिश कर सकते हैं। आज के लिए आपका लकी कलर है सिल्वर और लकी नंबर है सिक्स। वृष राशि वालों, आज का दिन आपके लिए सामान्य रहने वाला है। अगर मन में किसी बात को लेकर कुछ नकारात्मक विचार उठ रहे हैं तो उन पर काबू पाने का प्रयास करेंगे और सफल भी होंगे। आज अपने लक्ष्य को हासिल करने के लिए ध्यान केंद्रित करेंगे। कुछ समय आध्यात्मिक गतिविधियों का या मेडिटेशन आदि में बिताएंगे। इससे काफ़ी हद तक आपको सुकून मिल सकता है। कार्यक्षेत्र की आंतरिक गतिविधियों पर उचित निगरानी रखना जरूरी है। अधिकारियों और सम्मानित लोगों से संपर्क बनाकर रखना आपके business के लिए फायदेमंद रहेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है येलो और लकी नंबर है एक। मिथुन राशि वालों, आज का दिन आपके लिए अनुकूल रहने वाला है। अगर आपका पैतृक संपत्ति का कोई मामला अटका हुआ है तो आपसी तालमेल से सुलझाने की कोशिश करेंगे। कामयाबी मिलनी तय है। कहीं ऐसा उधार लिया हुआ या अटका हुआ पैसा है तो वापस मिलने के योग बन रहे हैं। आज आपके सहज और उत्तम स्वभाव की वजह से लोग आपकी ओर आकर्षित होंगे। आपके कुछ नज़दीकी मित्र अथवा संबंधी ही आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेंगे, जिसकी वजह से आपकी कार्यक्षमता प्रभावित भी हो सकती है। आज के लिए आपका लकी कलर है रेड और लकी नंबर है नाइन। कर्क राशि वालों, आज का दिन आपके लिए सुनहरा रहने वाला है। आज किसी रिश्तेदार के पास रिश्तेदार के साथ खराब संबंधों को सुधारने में आपकी विशेष भूमिका रहेगी, जिसमें आप कामयाब भी होंगे। आज कारोबार में इस समय अपनी जिम्मेदारियों को निभाने के लिए बहुत मेहनत करने की ज़रूरत है। आज ऑफिस में कोई बहुत अच्छी जिम्मेदारी मिल सकती है, जिसे आप बखूबी निभाने में सफल होंगे। आज बच्चों की गतिविधियों और दिनचर्या से आप संतुष्ट रहेंगे। एंजॉय करने के लिए परिवार के साथ कोई घूमने फिरने का प्रोग्राम भी बन सकता है। आज के लिए आपका लकी कलर है व्हाइट और लकी नंबर है पाँच।
सिंह राशि वालों, आज का दिन आपके लिए बेहतर रहने वाला है। आज प्रॉपर्टी संबंधी कोई समस्या चल रही है तो उसका समाधान निकालने के लिए आज अच्छा समय है। कुछ खास लोगों का भी सपोर्ट मिलेगा। थोड़ी सी सावधानी और आत्मविश्वास द्वारा अधिकतर काम सुचारू रूप से संपन्न हो जाएंगे। आज अपने निर्णय को ही प्राथमिकता देंगे। अपनी समस्याओं को छोड़कर नई शुरुआत करने की कोशिश करेंगे। किसी बड़े व्यक्ति का साथ मिलेगा। सतर्कता रखें और स्वभाव में लचीलापन बनाए रखें। बेहतर होगा कि छोटी-मोटी नकारात्मक बातों पर ध्यान न देकर अपने काम पर ही एकाग्र रहें। आज के लिए आपका लकी कलर है मैजेंटा और लकी नंबर है आठ। कन्या राशि वालों, आज का दिन आपके लिए सामान्य रहने वाला है। आज के दिन घर किसी न घर में किसी न किसी कार्य को लेकर चल रही व्यस्तता आपको थका देगी, परंतु इस मेहनत का परिणाम मनोनुकूल मिलने से राहत होगी। किसी समारोह में शामिल होने का निमंत्रण मिलेगा। आपसी मेलजोल से खुशी भी मिलेगी। रिश्तों को सहेज कर रखेंगे। इस समय नज़दीकी संबंधियों के साथ गलतफहमियों की वजह से कुछ दूरियां आने जैसी परिस्थितियां बन सक बन रही हैं। सुकून पाने के लिए कुछ समय परिवार और बच्चों के साथ समय व्यतीत करना और आपसी विचार विमर्श करना उचित रहेगा। कारोबार में कुछ न कुछ चुनौतियां रहेंगी, परंतु जरूरत के अनुसार काम सुचारू रूप से हो जाएंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रे और लकी नंबर है दो। तुला राशि वालों, आज का दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। आज आप जिस काम को पूरा करने की ठान लेंगे उसे पूरा करके ही दम लेंगे। आज सामाजिक गतिविधियों में आपका योगदान अवश्य रहेगा। इससे संपर्क का दायरा बढ़ेगा और साथ ही अपने लक्ष्य के प्रति पूर्ण रूप से एकाग्रचित्त रहेंगे। फाइनेंस के मामले में आज का दिन फायदेमंद साबित होगा। आपकी सकारात्मक संतुलित सोच द्वारा योजनाबद्ध तरीके से दिनचर्या व्यतीत होगी, जिससे आपका उत्साह और मनोबल बना रहेगा। किसी प्रिय मित्र से मुलाकात सुखद अनुभूति देगी। व्यवसाय में नई नई उपलब्धियां सामने आएंगी और आय के स्रोत भी बढ़ेंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है गोल्डन और लकी नंबर है चार। वृश्चिक राशि वालों, आज का दिन आपके लिए ठीक ठाक रहने वाला है। आज कारोबार में कुछ रुकावटें रहेंगी, लेकिन साथी और कर्मचारियों की मदद से समस्या हल हो जाएगी। नए काम से जुड़ी कोई भी योजना बनाने से पहले उसके बारे में पूरी जानकारी लेना जरूरी है। कार्यस्थल पर आज काम कम होने से सुकून मिलेगा। आपका अपने अव्यवस्थित दिनचर्या में सुधार लाने के लिए किए गए प्रयासों में काफ़ी हद तक आपको सफलता मिलेगी और आप अपने कार्यों को बेहतरीन तरीके से करने में समर्थ होंगे। आज लोगों की नकारात्मकता खुद पर हावी न होने दें। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रीन और लकी नंबर है आठ।
धनु राशि वालों, आज का दिन आपके लिए नई उमंग से भरा रहने वाला है। आज पिछले कुछ समय से चल रहे खर्चों को व्यवस्थित करने से आर्थिक स्थिति में ठहराव आएगा। आज कोई उपलब्धि हासिल होने से मन प्रसन्न रहेगा, साथ ही और नई जानकारियां सीखने को मिलेंगी। आज बच्चों का पढ़ाई की तरफ ध्यान देकर मन में तसल्ली रहेगी। दाम्पत्य जीवन में मधुरता बढ़ेगी। माता-पिता का आशीर्वाद और सानिध्य बना रहेगा। लवमेट से मिलने का मौका मिलेगा। व्यापार में योजनाबद्ध तरीके से काम करने से आपको लाभ की प्राप्ति होगी। आज के लिए आपका लकी कलर है पर्पल और लकी नंबर है तीन। मकर राशि वालों, आज का दिन आपके लिए खास होने वाला है। आज अपने आसपास की स्थिति को सकारात्मक नजरिए से समझेंगे, इससे आप और प्रभावशाली होंगे। आज कई तरह की गतिविधियों में व्यस्तता रहेगी और आपको इसके उत्तम परिणाम भी मिलेंगे। बच्चों की पढ़ाई अथवा करियर को लेकर चल रही चिंता भी दूर होगी। ऊर्जा और उत्साह को बनाए रखने से मनोवांछित परिणाम हासिल होंगे। किसी अनजान व्यक्ति पर विश्वास करना हानि का कारण बन सकता है। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्राउन और लकी नंबर है आठ। कुंभ राशि वालों, आज का दिन फेवरेबल रहने वाला है। आज आप अपने दृढ़ निश्चय और मेहनत से किसी विशेष काम को पूरा करने में सफलता हासिल करेंगे। आज किसी भी स्थिति में ज़्यादा बहस में ना उलझें और अपने गुस्से पर काबू रखें। घर के अनुभवी व्यक्ति की सलाह और मार्गदर्शन की अवहेलना नहीं करेंगे तो कुछ अच्छा और नया सीखने को मिलेगा। किसी राजनीतिक व्यक्ति की भी सहायता मिलेगी। इस राशि के छात्रों को अपनी पढ़ाई और करियर को लेकर चल रही समस्या का समाधान मिलेगा और ऐसा समाधान मिलने से आपको सुकून रहेगा। आज business से जुड़े संपर्कों को मजबूत करें और मार्केटिंग संबंधी गतिविधियों में ज़्यादा ध्यान दें, ये बेहतर है। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लू और लकी नंबर है दो। मीन राशि वालों, आज का दिन आपके लिए उत्तम रहने वाला है। जीवन में आपको जो सफलता अभी तक प्राप्त हुई है उनकी वजह से स्थिरता मिलेगी। आज आपके जीवन साथी का साथ आपके आत्मविश्वास और आत्मबल को और अधिक प्रबल कर रही है। सोसाइटी अथवा समाज की गतिविधियों में, सामाजिक गतिविधियों में आपकी उपस्थिति रहेगी और संपर्क का दायरा भी बेहतर होगा, बढ़ेगा। आज आपको भविष्य संबंधी कोई निर्णय लेने में किसी खास व्यक्ति का मार्गदर्शन मिलेगा। भविष्य की चिंता न करते हुए व्यक्तिगत जीवन को और बेहतर बनाने की कोशिश करें। आज को, वर्तमान को बेहतर बनाएं। आज के लिए आपका लकी कलर है पिंक और लकी नंबर है एक। और अब बात उनकी जिनका जन्मदिन है। जिनका जन्मदिन है वो आज बहन का आशीर्वाद लें और जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है वो आज जरूरतमंद लोगों को अनाज दान करें तो साल भर सुख और सौभाग्य बढ़ता ही रहेगा।